सावनेर थाना अंतर्गत पाटन सावगी में दिनांक 24 मई की रात करीब 10 बजे सराफा व्यापारी किशोर वामन मरजीवे ने अपनी सोने चांदी की दुकान के सारे आभूषण हर रोज की तरह ही एक बैग में भरकर अपनी मोटरसाइकिल पर रख ताले बंद कर रहे थे कि अचानक किसी अज्ञात चोर ने उनका बैग लेकर भागने की घटना होने से पूरे परिसर में हड़कंप मच गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार पाटन सावंगी के सोने चांदी के व्यवसायी किशोर वामन मरजीवे की बाजार में इसी नाम से सोने चांदी आभूषणों की दुकान है। हर रोज की तरह दिनांक 24 को भी वे अपनी दुकान बंद करने से पहले दुकान के सारे आभूषण बैग में रख बैग को दुकान के सामने खड़ी अपनी मोटरसाइकिल पर रख ताला लगाते मुड़ते थे। इसी समय किसी अज्ञात व्यक्ति ने वह बैग लेकर भागते देख उन्होंने जोर से आवाज लगाई तथा बैग लेकर भाग रहे युवक का पीछा किया। पाटन साहब की ग्राम के करीब से बहने वाली नदी के किनारे उसका एक साथी पहले से ही खड़ा था तो दूसरा साथी नदी में खड़ा था। जैसे ही लुटेरे साथी के पीछे कुछ लोग दौड़ते दिखाई दिए, उसने एक बंदूक की गोलियां झाड़ना शुरू कर दिया, जिससे सहमे लोग वहीं रुक गए और लुटेरे अंधेरे का लाभ उठाते हुए कुसुम्बी इटन गोटी मार्ग से भागने में सफल हो गए। घटना की जानकारी सावनेर थानेदार रविंद्र मानकर को प्राप्त होते ही उन्होंने ग्रामीण अधीक्षक विशाल आनंद को उक्त घटना की जानकारी देकर घटनास्थल रवाना किया। घटनास्थल तथा गोलीबारी की मौकाए वारदातों पर पहुंचकर जांच करने पर लुटेरों द्वारा चलाए गए कारतूस भी पाए गए। तब तक nagpur ग्रामीण के पुलिस अधीक्षक विशाल आनंद, अपराध शाखा के ओम प्रकाश कोकाटे आदि भी घटनास्थल पर पहुंचकर गहन जांच कार्य तथा नाकाबंदी कर लुटेरों की खोज में जुट गए। गौरतलब रहे कि बीते दिन ही युगल प्रेमियों को लूटने की घटना से ये घटना पूरी मेल खाती है। बीते दिनों पहले ही कोराडी के किले कोलार के नजदीक ही ऐसे ही तीन लोगों ने nagpur के युगल प्रेमियों को लूटने की घटना की थी। इसी प्रकार से बंदूक की नोक पर लूटने का प्रयास तब भी किया गया था, साथ ही फायरिंग भी हुई थी। आरोपियों की संख्या भी तीन ही थी। शायद उन्हीं के द्वारा इस घटना को अंजाम दिए जाने के कयास लगाए जा रही हैं। फिलहाल सराफा दुकान व आसपास लगे सीसीटीवी फुटेज खंगाल कर घटना को अंजाम देने वाले लुटेरों को तलाशने का कार्य जारी है। INBCN NEWS के लिए सावनेर से किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।